हमिरपुर जिला को कांगरा जिला से जोनने वाला व्यास पुल पर अत्यदिक पानी आ जाने के कारण वाहनों की आवज राही बन करती गई है। कांगरा जिला की सीमा के साथ ख्वाजा मंदर के पास सड़क के दोनों और से डंगे निकल गई हैं। आलमपुर जिला कांगरा पुलिस ने पुल के उपर वानों की आवज़ाही के साथ पैदल आवज़ाही पर भी रोक लगा दी है। एक तरफ बैरिगेटिंग करके लोगों को सुरक्षा एतियातन के मध्य नजर पुल के उपर से आवज़ाही करने को मना किया जा रहा है। हमिरपुर जिला को कांगरा जिला से जोनने वाला व्यास पुल पर अत्यदिक पानी आजाने के कारण वाहनों की आवज़ाही बंद करती गई है। उधर दूसरी तरफ से सुजानपुर, हमिरपुर मुख्य मार्ग, नोहली पर भी खत्रा मंद्रा गया है। सुजानपुर पुष्चासन ने सुरक्षा एतियातन के मध्य नजर कार्रेवाई शुरू कर दी है। हमिरपुर जिला को कांग्रा जिला से जोनने वाला व्यास पुल पर अत्यदिक पानी आजाने के कारण वाहनों की आवज़ाही बंद करती गई है। कांग्रा जिला की सीमा के साथ ख्वाज़ा मंदर के पास सड़क के दोनों और से डंगे निकल गई है। आलमपुर जिला कांग्रा पुलिस ने पुल के उपर वाहनों की आवज़ाही के साथ पैदल आवज़ाही पर भी रोक लगा दी है। एक तरफ बैरिगेटिंग करके लोगों को सुरक्षा एतियातन के मध्य नजर पुल के उपर से आवज़ रही करने को मना किया जा रहा है। उधर दूसरी तरफ से सोजानपुर हमिरपुर मुख्यमार्ग नोहली पर भी खत्रा मंदरा गया है। सुजानपुर पृष्चासन ने सुरक्षा एतियातन के मध नजर कार्वेबाई शुरू कर दी है। कि चुरू कर दी है।